नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel all in one educational TV में। रीट के अंतिम प्रहार के तहत मैं आज आपके सामने विज्ञान के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन लेके आया हूँ और एक क्वेश्चन के साथ जितने भी क्वेश्चन रिलेटेड हैं, मैंने कोशिश की है उनको भी एक्सप्लेन करने की, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अपना स्कोर भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस बोर्ड के exam में पूछे हुए हैं, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। तो पहला क्वेश्चन है आपको, हमारे शरीर का सामान्य तापमान क्या है? आपके ऑप्शन है 210 केल्विन, 410 केल्विन, 340 केल्विन या 310 केल्विन। ऑप्शन आपने सोच लिया होगा, तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फोर, 310 केल्विन। तो हमारा जो बॉडी होती है तो साथियों उसका तापमान होता है 37 डिग्री सेल्सियस, या फिर हम उसको बोल सकते हैं 310 केल्विन, 310 केल्विन, क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है वो इक्वल होता है 273 केल्विन के। और ये रिलेशन है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सेल्सियस को कल केल्विन में कन्वर्ट करना या केल्विन को सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना पूछ लिया जाता है, नाइन्थ की ncert बुक में दिया हुआ है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 310 केल्विन। बात करते हैं साथियों दूसरे क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, शरीर में किस चीज़ की कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है? तो देखिए साथियों, शरीर में हमें पता है, आपके ऑप्शन आपको सामने दिख रहे होंगे कि जो रक्त में जब हीमोग्लोबिन की कमी होती है तो हमारे शरीर में एनीमिया रोग हो जाता है। आपको पता है कि आरबीसी, लाल रक्त कोशिकाएं, रेड ब्लड सेल्स हमारी रक्त में पाए जाते हैं, इनकी कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है। और जब ये ज़्यादा हो जाती हैं तब भी एक डिजीज हो जाती है, उसको बोलते हैं साथियों पॉलीथेस, पॉलीथेसीमिया। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा डब्ल्यूबीसी, जिनको श्वेत रक्त कणिकाएं कहते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स, उनकी अधिकता से भी ल्यूकेमिया कैंसर हो सकता है। ये क्वेश्चन भी बोर्ड में कई बार पूछा गया है। तो आरबीसी की कमी से एनीमिया, अधिकता से पॉलीथेसीमिया और डब्ल्यूबीसी की अधिकता से ल्यूकेमिया यानी कैंसर, दोनों ही क्वेश्चन किसी भी टाइप से पूछे जा सकते हैं exam में, तो आपको ध्यान रखना है। आपको पता है कि तीन पर, प्रकार की कोशिकाएं होती हैं ब्लड में, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। और अगर प्लेटलेट्स में कोई हेरफेर होती है तो उसमें फिर रक्त का थक्का नहीं जम पाता। ठीक है, तो ये तीनों ही चीज़ें बच्चों आपको ध्यान रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, मटर का पौधा होता है, तो आपको पता है कि मटर का पौधा एक शाक है। पौधों को तीन टाइप में, तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, शाक में, झाड़ी में और वृक्ष में। ठीक है, यहाँ पुष्प दे रखा है, वृक्ष एक कैटेगरी होती है। तो मटर का पौधा शाक होता है जिसका वैज्ञानिक नाम होता है पाइसम सेटाइवम।
पूछा जा सकता है क्योंकि जो आपका अनुवांशिकता का चैप्टर है वो क्लास टेंथ में है, जिस पे पाइसम सेटाइवम इसका वैज्ञानिक नाम होता है और इस पे जितने भी प्रयोग हैं वो मेंडल ने किए थे। तो exam में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मेंडल ने किस पौधे पे प्रयोग किए थे, उसका वैज्ञानिक नाम क्या है, अनुवांशिकता का पिता भी मेंडल को बोला जाता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एड्स किस कारण से होता है? तो देखिए साथियों, एड्स किस कारण से होता है? एड्स जो बीमारी है वायरस, बैक्टीरिया, अमीबा या फफूंदी यानी फंगस। तो एड्स होता है वो एचआईवी के कारण होता है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस। कई बार इसकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है। तो ये एक तरीका का होता है वायरस। तो आपके सेवन्थ एट्थ क्लास में सभी ncert में दे रखे हैं वायरस जनित रोग, बैक्टीरिया जनित रोग, तो ये बहुत पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। जैसे कि आपको कुछ एग्जाम्पल मैं बताऊं तो रेबीज रोग जो कि कुत्ते के काटने से होता है, ये रेहब्डो वायरस से होता है। आपको और भी एग्जाम्पल आप ले सकते हो इसमें, जैसे आपका जो नॉर्मल जुकाम है, सर्दी जुकाम, वो इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण होता है। तो ये कुछ डिजीज़ हैं जो वायरस के कारण फैलती हैं, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसकी कमी के कारण थायराइड ग्रंथि में वृद्धि हो जाती है? तो थायराइड ग्रंथि की जब भी बात आएगी थायरोक्सिन हार्मोन की, तो आपको पता है कि इसका कारण होता है आयोडीन। यहाँ मैं आपको एक दो चीज़ें और बता देता हूँ साथियों जो exam में पूछी गई है। वो पूछी गई है कि पैराथायराइड, पैराथायराइड ग्रंथि जो है वो थायराइड के पास में ही प्रेजेंट होती है। अगर पैराथायराइड का कोई पूछा जाता है कि इसके लिए कौन सा, तो आपको पता है कैल्शियम। पैराथायराइड में कौन सा? कैल्शियम। हीमोग्लोबिन की जब बात आएगी तो हीमोग्लोबिन की बात आएगी रक्त में कमी से एनीमिया रोग होता है, आपको बताया था। और आयरन, आयरन आपको पता है कि हमारा जो ब्लड का हीमोग्लोबिन है वो दो भाग से मिलके बना है। हीम का मतलब आयरन होता है और ग्लोबिन का मतलब प्रोटीन, यानी आयरन और प्रोटीन से मिलके बना है हीमोग्लोबिन। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, आपको ध्यान होनी चाहिए। तो थायराइड में वृद्धि हो जाएगी, उसको गोइटर रोग कहते हैं, घेंगा रोग कहते हैं, और वो आयोडीन की कमी से, जो कि हमारे राजस्थान में कुबड़ पट्टी नागौर साइड में पाई जाती है, ये भी आपने जीके में पढ़ा होगा, जो एसएसटी वाले हैं वो इसको अच्छी तरह से जानते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों। निम्नलिखित में से कौन सी धातु विद्युत की अधिक चालक होती है? तो विद्युत की सबसे अधिक चालक अगर एल्यूमिनियम, चांदी, सीसा, तांबा में से बात करें तो चांदी है, वो सबसे ज़्यादा चालक होती है। ये आपको क्वेश्चन कई बार exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो अगर यहाँ पे दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर मैं बात करूं जीव विज्ञान शब्द के प्रयोग की, तो जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था लेमार्क ने। अगर मैं बात करूं जीव विज्ञान का पिता, तो जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है अरस्तु को। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है इस क्वेश्चन का भी। नेक्स्ट बात करते हैं, सर्दियों में शरीर को गर्म रखने के लिए कपड़े मदद करते हैं क्योंकि, शरीर को जो गर्म रखने के लिए हम ऊनी कपड़े पहनते हैं तो वो क्या करते हैं? तो उनका आपका ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, आपने सही आंसर सोच लिया होगा अपने दिमाग में जो आपने ऑप्शन चुना है। तो राइट ऑप्शन होगा इसका टू, शरीर की उष्मा को बाहर जाने से रोक देते हैं। शरीर की उष्मा बाहर नहीं जाएगी तो हमारी बॉडी गर्म रहेगी, इसीलिए हम ऊनी वस्त्रों का उपयोग करते हैं। जबकि इवापोरेशन जल्दी हो, जो हमारे स्वेट आता है।